नमस्ते बच्चों, आपकी किताब के पाठ तीन के हम कर रहे थे प्रश्न उत्तर। आज हम करेंगे भाषा की बात। पाठ में उद्धृत मुहावरा लाल पीला होना का अर्थ अत्यधिक क्रोधित होना है। वाक्य प्रयोग, दोनों भाई धरती के स्वामित्व को लेकर लाल पीले हो रहे थे। इसी प्रकार आप भी नीचे लिखे मुहावरों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। इसमें पहला है नौ दो ग्यारह होना, इसका अर्थ है भाग जाना। वाक्य प्रयोग, पुलिस को देखकर चोर नौ दो ग्यारह हो गए। बच्चों, आप चाहें तो अपनी तरफ से वाक्य प्रयोग कोई और भी कर सकते हैं। दूसरा, पसीना पसीना होना, घबरा जाना। वाक्य प्रयोग है, घर में सांप को देखकर बाबूलाल पसीना पसीना हो गया। इसके बाद में बच्चों आपके यह भी करें के प्रश्न हैं, यह भी करें के प्रश्न बच्चों आपको स्वयं करने हैं। अब हम करेंगे पठित गद्यांश। इसमें नारियल कुछ विशेष है, इसमें कुछ ऐसे गुण हैं जो इसे विशेष बनाते हैं। नारियल का ऊपरी भाग रूखा सूखा, खुरदरा एवं अरुचिकर होता है। उतना ही उसका भीतरी भाग नरम, सरल, रुचिकर व हितकारी होता है। एक सच्चे इंसान का व्यक्तित्व ऐसा ही होता है। हर मानव का स्वभाव भी ऐसा ही होना चाहिए। संघर्ष की यह राह चलता हुआ मनुष्य ऊपर से भले ही कठोर हो, सुंदर न लगे, लेकिन भीतर से संवेदनशील बना रहे। नारियल की भेंट विभिन्न अवसरों पर दी जाती है, यही इसका रहस्य है। ये था हमारा गद्यांश। अब इसके आपको करने हैं प्रश्न उत्तर। प्रश्न नंबर एक देखिए, गद्यांश का उचित शीर्षक लिखिए। प्रश्न नंबर दो, एक सच्चे इंसान का व्यक्तित्व किसके जैसा होना चाहिए? नंबर तीन, मनुष्य भीतर से कैसा होना चाहिए? नंबर चार, नारियल का ऊपरी भाग कैसा होता है? प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द गद्यांश में से छांटकर लिखिए। जो शब्द मैंने दिए हैं उनके विलोम शब्द आपको गद्यांश में से छांटकर लिखने हैं। देखिए, पहला है इसमें रुचिकर, दूसरा अहितकारी, तीसरा निचला, चौथा कुरूप और पांचवा है झूठा। धन्यवाद।